हेलो दोस्तों, तो आज का हमारा टॉपिक है मेजरमेंट। ये मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंट है, ये फिफ्थ सेम के diploma के बच्चों के लिए है। Basically first year, second year and final year के बच्चे इस वीडियो को देख सकते हैं, और बीटेक फर्स्ट ईयर में भी ये और nd year में भी अप्रॉक्सीमेट आता है ये। तो ये ओनली इंट्रोडक्शन है, जो diploma होल्डर है, जो फिफ्थ सेम में पढ़ रहे हैं उनके लिए ये बस ओनली इंट्रोडक्शन है, इसमें इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो बस आप थोड़ा इस पर फोकस कीजिए। अगर आपको बीटेक या अदर बाई कोई गवर्नमेंट एग्जाम क्रैक करना है तो ये बेसिक है। अगर आप इंट्रोडक्शन आपको नहीं पता होगा तो आप आगे नहीं कर पाएगा। तो चलते हैं, सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है वो है मेजरमेंट। मेजरमेंट क्या होता है? तो मेजरमेंट, जैसे कि मैं आपको कहूँ कि आपको किसी चीज़ को मेजर करना है, जैसे कि मैं आपको, अगर आप Electrical इंजीनियर है तो instrument approximate electrical, electronic and both में आता है, दोनों में आता है। तो अगर मैं कहूँ कि आपको करंट मेजर करना है तो आप करंट को मेजर क्या करोगे तो क्या कहोगे कि दो, दो, दो का मतलब क्या होता है? मान लीजिए कि आपको एक करंट मेजर करने के लिए मैं कह दूँ और आपको मैं कहूँ कि आपको करंट मेजर करना है तो आप दो के साथ कुछ यूनिट भी लिखिएगा, दो यूनिट या दो एम्पियर, यानी एम्पियर क्या है? एम्पियर एक यूनिट है। तो आपने किसी चीज़ से कंपेयर कर दिया, कहने का मतलब क्या, आपने कंपेयर कर दिया। तो मैं measurement is the process by which we convert a physical parameter to meaningful number. जैसे कि दो क्या है, दो एक मीनिंग है और फुल कब बनेगा जब इसके साथ यूनिट लगेगी, टू एम्पियर यानी दो यूनिट। यानी अगर मैं कहूँ कि हमारा जो करंट है वो दो है, तो दो का मतलब क्या, दो तो मीनिंग लेस हो गया ना, अब इसके साथ यूनिट भी चाहिए तो दो एम्पियर यानी मीनिंगफुल बन गया कि दो एम्पियर करंट इसमें से फ्लो कर रहा है। तो मेजरमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को मापना, किसी चीज़ को मेजर करना, ठीक है। तो ये एक तरीके का प्रोसेस होता है, तरीका होता है जिसमें फिजिकल क्वांटिटी को, मे बी देखो फिजिकल क्वांटिटी आप कह सकते हो, किसी भी चीज़ को आप मेजर कर सकते हो, ठीक है। जिस चीज़ को आप मेजर करोगे फिजिकल क्वांटिटी कहलाती है। यानी हम ऐसा नहीं है कि नॉन फिजिकल क्वांटिटी को, हम इमोशंस को मेजर नहीं कर सकते, हम फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर सकते हैं। प्रेशर हो गया, फोर्स हो गया, डिस्टेंस हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया, इन चीज़ों को ही मेजर कर सकते हैं। तो हम इन्हीं चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। अगर हम Engineering लाइन से रिलेट करते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमें किसी चीज़ को मेजर करने के लिए किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहले आपको ये समझ आ गया होगा कि मेजरमेंट क्या होता है। मेजरमेंट एक प्रोसेस होता है जिसमें कि कन्वर्ट करते हैं फिजिकल पैरामीटर को मीनिंगफुल नंबर पे। जैसे कि आपको करंट मेजर करना, करंट मेजर करने के लिए आप एमीटर लगाओगे, एमीटर से आपको जो आउटपुट में मिलेगा वो एम्पियर के फॉर्म में मिलेगा। कुछ भी एम्पियर मिल सकता है, एक एम्पियर, दो ampere, depend on load. Load के ऊपर हमारा करंट डिपेंड करता है, हमें पता है, ठीक है। तो मेजरमेंट क्या होता है यहाँ से आपको पता चल जाएगा। अगर आपको ना समझ आ रहा हो तो आप वीडियो को पॉज करके इनकी रीडिंग भी कर सकते हो, जिससे कि जो आपकी, जो अगर आपको कोई भी चीज़ ना समझ आ रहा हो तो आप इजीली समझ सकते हो। Measurement is the process which convert parameter to meaningful number.
मेजरमेंट की ज़रूरत क्यों है? आप, आपको ये भी पता होगा मेजरमेंट की ज़रूरत क्यों? मेजरमेंट की ज़रूरत इसलिए कि किसी चीज़ को हम किसी और चीज़ से कंपेयर कर सकें। ओके, मेजरमेंट अपने इंस्ट्रूमेंट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सिग्निफिकेशन ऑफ मेजरमेंट, अभी ये मतलब माना जाता है कि मेजरमेंट की ज़रूरत क्यों है। देखो अगर मैं आपको कहूँ कि आपको एक मशीन डिजाइन करनी है, फॉर एग्जांपल अगर आप इंजीनियर Engineering कर रहे हो तो मैं आपको कहूँ कि आपको एक मशीन डिजाइन करनी है, तो आप मशीन डिजाइन करने से पहले उनके टर्न देखोगे, उनका करंट रेटिंग देखोगे, उनका वोल्टिंग रेटिंग देखोगे, क्योंकि देखिए इंडिया में 50 हर्ट पे हमारा मोटर वर्क करता है और अदर कंट्री में 60 हर्ट पे, तो आप उसकी कई चीज़ों को देखोगे, तो चीज़ों को देखोगे तो कंपेयर भी तो करोगे, तो उस कंपैरिजन के लिए मेजरमेंट जरूरी है कि हमें इस रेटिंग पे चलाना तो हमारे इतने टर्न होने चाहिए, इतनी करंट कैपेसिटी होनी चाहिए, इतनी एफिशिएंसी होनी चाहिए, इतने वाटेज का होना चाहिए। तो ये मेजरमेंट का एक प्रोसेस है, मेजरमेंट के अंदर ये सब आता है। जब भी हम किसी चीज़ को डिजाइन करते हैं उसकी करंट रेटिंग, उसकी वोल्टेज रेटिंग, वो सारा का सारा मेजरमेंट में ही आता है कि इसका इतना होना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हम किसी चीज़ को कैसे मेजर करें, उनसे क्या मतलब किस तरीके से हम जैसे कि वैल्यू को डिटरमाइन करें कि कितना करंट लेगा, तो वो सारा सारा चीज़ मेजरमेंट में ही आता है। मेजरमेंट के दो तरीके हैं मेनली। देखिए यहाँ पे आप जितने भी किताब पढ़िएगा, जितने भी बुक्स पढ़िएगा, उन सब में अलग-अलग तरीके से दे रखा होगा, कहीं मेजरमेंट टाइप ऑफ मेजरमेंट अलग-अलग तरीके से दे रखा होगा, लेकिन इस ओनली diploma फिफ्थ सेम के लिए मैं बता रहा हूँ, उसी की बुक का मैंने पीडीएफ लिया है, क्योंकि मैं अगर अलग-अलग जगह से मैं उन डेटा कलेक्ट करता हूँ तो मुझे दिक्कत ही होती थी, सभी में अलग-अलग लैंग्वेज होती थी। तो ये ओनली फिफ्थ सेम के बच्चों के लिए, तो प्लीज़ इसे आ, मतलब जो भी आपको मैं पढ़ा रहा हूँ आपके फिफ्थ सेम में आना ही आना ही एच के लिए ओनली, ठीक है। तो मेजरमेंट में दो टाइप के मेजरमेंट दे रखे हैं, डायरेक्ट मेजरमेंट और इनडायरेक्ट मेजरमेंट। आप अगर इन बुक को रीड करना चाहो तो मैं आपको इसका लिंक अपने टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगा और मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। डायरेक्ट मेथड का मतलब मेजरमेंट, मेथड ऑफ मेजरमेंट दो तरीके के मेथड होते हैं, डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड। देखिए डायरेक्ट मेथड में क्या है कि आप किसी चीज़ को कंपेयर करके डायरेक्टली वैल्यू बता दोगे कि इतना है। जैसे कि मान लो मैंने आपको कहा कि आपको वेट मेजर करना है, वेट का मतलब वजन, वजन को मापना है। मैं आपको कहूँ कि आप मार्केट गए हो सेब लेने और आपको सेब को मेजर करना है, तो आपके पास एक तराजू होगा, बटकेरा जिसे कहते हैं, बटकेरा, हाँ ऐसा ही कुछ होता है। पहले के मतलब यूज किया जाता था, आजकल तो डिजिटल आ गया। पहले बटकेरा होता था, उस बटकेरे से हम कंपेयर करते थे, उन चीज़ों को डायरेक्टली मेजर करते थे। तो जिन चीज़ों को हम डायरेक्टली मेजर कर सकते हैं उन्हें क्या कहते हैं, डायरेक्ट मेथड कहते हैं। जैसे आपको एग्जाम्पल दो तो लेंथ, जैसे लेंथ को आप सेंटीमीटर या इंच मीटर होता है, सेंटीमीटर एक तरीके का इंची टेप होता है, इंची टेप कहते हैं, इंच के फॉर्म में होता है वो, तो उससे आप लेंथ को मेजर कर सकते हैं, टाइम को देख के आप मेजर कर सकते हैं और मास को देख के मेजर कर सकते हैं। इनमें कंपैरिजन होता है, ऐसा नहीं होता कि आपने देख के मास बता दिया कि चार के जी का, आप कंपेयर करोगे किसी चीज़ से, ठीक है। टाइम को भी आप कंपेयर करोगे, ठीक है, लेंथ को भी आप कंपेयर करोगे किसी चीज़ से, आप ऐसे देख के नहीं बता सकते हो कि दस मीटर है, तो कंपेयर कंपेयर करोगे और ये डायरेक्टली डिटरमाइन किया जा सकता है, ठीक है। जो डायरेक्ट मेथड है इसमें हम डायरेक्टली इस वैल्यू को डिटरमाइन कर सकते हैं, हमको कोई भी डेरिवेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें डेरिवेशन नहीं करने की ज़रूरत होती, कोई डेरिवेशन करने की इसमें ज़रूरत नहीं होती, ठीक है।
इनडायरेक्ट मेथड में क्या होता है कि इन चीज़ों को हमें डेरिवेशन के थ्रू निकालना होता है। अगर मैं कहूँ कि आपको निकालना है लाइक वेलोसिटी निकालना है, ठीक है, या कोई चीज़ आपको वेलोसिटी को डिटरमाइन करना है कि कितना वेलोसिटी हुआ, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो आप क्या करोगे, उन चीज़ों को मेजर करोगे, उन चीज़ को डिटरमाइन डेटर उसे क्या करोगे, डिटरमाइन करोगे, उसे डिराइव करोगे किससे, डायरेक्ट मेथड से। देख, कहने का मतलब क्या है, जो डायरेक्ट मेथड है इससे तो हम डायरेक्ट डायरेक्ट लिख सकते हैं, देख कर समझ सकते हैं, लेकिन इनडायरेक्ट मेथड को हम डायरेक्टली फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। इनडायरेक्ट मेथड में अगर कोई वैल्यू दे रखी है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है लाइक आपको डिस्प्लेसमेंट मेजर करना है, फॉर एग्जांपल अगर आपको, आपको डिस्प्लेसमेंट मेजर करने के लिए मैं दे दूँ तो आप डिस्प्लेसमेंट मेजर देख के नहीं कर सकते हो मेजर। आपको मैं कहूँ कि डिस्प्लेसमेंट मेजर करना है तो आप इंची टेप से फॉर एग्जाम्पल कर सकते हो, कुछ हद तक कर सकते हो, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट की बजाय मैं वेलोसिटी दे दूँ या प्रेशर दे दूँ, फॉर एग्जांपल मैं प्रेशर दे दूँ, तो प्रेशर को ना आप इंची टेप से नाप सकते हो, ना वेट से नाप सकते हो, ना टाइम के किसी नोडल से नाप सकते हो, ठीक है। मतलब आपको प्रेशर को मेजर करने के लिए डेरिवेशन करना पड़ेगा, कुछ फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो जो भी, जो भी आपका आंसर डेरिवेशन करने के बाद आता है उसे इनडायरेक्ट मेथड कहते हैं। इनडायरेक्ट मेथड के कारण ही ऐसा होता है। डायरेक्ट मेथड में क्या होता है कि आप डायरेक्टली वैल्यू को डेटर वैल्यू को डिटरमाइन कर सकते हो, लेकिन इनडायरेक्ट मेथड में वैल्यू को डिटरमाइन नहीं कर सकते हो। आपको इसके लिए कोई फॉर्मूला या कैलकुलेशन या डेरिवेशन करना ही पड़ेगा, ये कंपलसरी है। ओके, अब इसके बाद आता है basic measurement system. Basic measurement system में देखिए, अगर आपको मैं कहूँ कि आपका एक इंस्ट्रूमेंट है, फॉर एग्जांपल आपका एक इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट में मैंने आपको आपसे ले, आप, आपका इंस्ट्रूमेंट में जो मैं लेता हूँ वो थर्मोमीटर ले लेता हूँ, डिजिटल थर्मोमीटर। डिजिटल इसलिए क्योंकि डिजिटल आप लोगों ने हॉस्पिटल में अप्रॉक्सीमेट, जितने भी अप्रॉक्सीमेट अभी हॉस्पिटल है ना, उनमें डिजिटल थर्मोमीटर यूज होता है। एनालॉग वाला बंद हो गया, मरकरी वाला, मरकरी वाला अप्रॉक्सीमेट वो आ, मतलब रिसर्च रिसर्च के लिए यूज करते हैं, लैब में यूज होता है, अदरवाइज अब मरकरी वाला उतना यूज नहीं होता, ठीक है। तो डिजिटल थर्मोमीटर की बात करते हैं तो सबसे पहला हमारा, जैसे कि आ, मैं आपको फॉर एग्जांपल यहाँ समझाऊं इस इस डायग्राम से, तो measure measurement quantity to be measure, हम मेजरमेंट मेजरेंट किसे कहते हैं, जिस चीज़ को मैं मेजर करना हो। कहने का मतलब है जिस चीज़ को मैं मेजर करना हो, लाइक अगर आपको टेम्परेचर को मेजर करना हो तो उसे क्या कहेंगे, मेजरेंट। क्या कहेंगे, मेजरेंट। जिस चीज़ को मेजर करना हो उसे मेजरेंट कहेंगे। और देखिए अगर आपको एक थर्मोमीटर को अगर आप अपने माइंड में एज्यूम कीजिए कि आपने एक थर्मोमीटर देखा हो, थर्मोमीटर कैसा होता है, डिजिटल थर्मोमीटर की बात कर रहा हूँ, तो उसके अंदर एक डिस्प्ले होगा, एक नोजल होगी और बीच में कुछ कुछ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होंगे, बैटरी भी होगी उसके अंदर इंक्लूड, ठीक है। तो प्राइमरी सेंसिंग एलिमेंट क्या होता है, जो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में हो, जिस चीज़ को मेजर करना हो। प्राइमरी सेंसिंग एलिमेंट क्या होता है, ये वो एलिमेंट होता है, प्राइमरी सेंसिंग एलिमेंट वो एलिमेंट होता है जो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में हो, जिस चीज़ को मेजर करना हो, और मेजर किस चीज़ को करना है, टेम्परेचर को करना है, तो उसे प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट कहते हैं। यहाँ तक समझ आ गया। ये हमेशा किसके कॉन्टैक्ट में होगा, डायरेक्टली जिस चीज़ को मेजर करना हो, तो उसे जिस चीज़ को मेजर करना हो उसे कहते हैं मेजरेंट, ठीक है।
अब प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट उसके कॉन्टैक्ट में, अब प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट को हम ट्रांजिस्टर भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये फिजिकल क्वांटिटी है, टेम्परेचर की फिजिकल क्वांटिटी है, और इसे किस फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, Electrical क्वांटिटी में या अदर फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। देखो ये जो प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट है ना, इसका काम क्या है, ये कन्वर्ट कर रहा है one form of signal to another form of signal, तो इसे हम ट्रांजिस्टर भी कह सकते हैं। इसने एक फॉर्म ऑफ सिग्नल को दूसरे फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। जैसे पानी को मेजर करना है या प्रेशर को मेजर करना है, तो वो प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट उसके डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में होगा, ठीक है। और प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट क्या करता है, one form of signal convert to another form of signal. कुछ भी हो सकता है, यहाँ से आपने प-, फिजिकल क्वांटिटी दी, यहाँ से आपको मैकेनिकल क्वांटिटी मिल गई, Electrical क्वांटिटी मिल गई, डिपेंड ऑन, अ, आपके जो आपका जो, अ, जो इंस्ट्रूमेंट है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो अप्रोक्सीमेट हम ये मान के चलते हैं, अ, एवरेज हम ये मान के चलते हैं कि हमने इनपुट में हमने टेम्परेचर दिया और आउटपुट में हमें, अ, सिग्नल मिल गया। किस फॉर्म में मिला, फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि एसी सिग्नल मिल गया हमें, ठीक है, ठीक है। अब वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट क्या करेगा, जो सिग्नल में वेरिएशन आ रहा है ना, लाइक जैसे आपने यहाँ से सिग्नल तो दिया लेकिन उस सिग्नल के अंदर बहुत सारे वेरिएशन आ रहे होंगे, बहुत सारे वेरिएशन आ रहे होंगे। तो अब वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट क्या करेगा, उसी वेरिएशंस को एज पर रिक्वायरमेंट, जैसे हमारे रिक्वायरमेंट है, हमारे इंस्ट्रूमेंट के रिक्वायरमेंट है, वैसे वो कन्वर्ट करेगा। वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट ये अप्रॉक्सीमेट सब में नहीं लगा होता है, जिसकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। जैसे हमें देखो इंस्ट्रूमेंट को जितना सूटेबल बनाना है, जितना ही, आ, वो बनाना है जिसमें एरर्स कम हो, देखिए किसी भी इंस्ट्रूमेंट में एरर्स कम से कम होने चाहिए, तो उसके लिए क्या होगा, वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट क्या करेगा कि जो हमारे पास ये जो सिग्नल आ रहे हैं उनके अंदर बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं, उस वेरिएशन को कम करेगा और एज पर रिक्वायरमेंट हमारे हिसाब से सिग्नल को कन्वर्ट करेगा जिस फॉर्म में हमें सिग्नल को चाहिए। अब वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट और वेरिएबल मैनिपुलेशन एलिमेंट वो होता है सिमिलर, देखो सेम कुछ नहीं है, अगर इसका अलग काम है इसका अलग काम है। देखो यहाँ पे इसमें जो वेरिएशंस आए हैं एज पर रिक्वायरमेंट हमें सिग्नल के हिसाब से दे रहा है। अब ये क्या करेगा, ये भी उसी सिग्नल को, उसी सिग्नल को कुछ मॉडिफाई करेगा, ये भी हमारे हिसाब से सिग्नल को मॉडिफाई करेगा। कहने का मतलब है कि काम ये भी वही कर रहा है, काम ये भी कर रहा है, लेकिन क्या है इन दोनों का दोनों अलग अलग एलिमेंट है, ठीक है। मान लीजिए कि एक क्लास में दो मॉनिटर है, ठीक है, तो दोनों मॉनिटर का तो काम एक ही है ना, एक मॉनिटर जिस दिन छुट्टी पे है उस दिन दूसरा मॉनिटर आएगा, यानी कहने का मतलब क्या है, लाइक दोनों का काम सिमिलर है लेकिन ये सेम नहीं है, दोनों का काम सिमिलर है लेकिन सेम नहीं। ये क्या करता है, बाई चांस इसके अंदर हमें बाई फॉर एग्जांपल हमें चाहिए कि हमें आउटपुट में वेव फॉर्म मिले किस स्क्वायर फॉर्म में या कोई कोई भी सिग्नल मिले स्क्वायर स्क्वायर वेव में, ठीक है, तो ये क्या करेगा उस सिग्नल को कन्वर्ट करेगा in other form of signal, यानी जो सिग्नल आ रहा है उसे अदर फॉर्म ऑफ सिग्नल या एज पर रिक्वायरमेंट सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। और यहाँ पे जो चल रहा है ना ये वायर के, ये आप पूरा जो सिस्टम दिख रहा है ना ये इसी सीक्वेंस में होता है और इनके अंदर ना सिग्नल चल रहे होते हैं, सिग्नल में भी एसी और डीसी कुछ भी हो सकता है ये, ठीक है, ठीक है। तो हमारे यहाँ सिग्नल आया, वेरिएशन को इसने कम किया या चेंज किया एज पर रिक्वायरमेंट, फिर इसने क्या किया एज पर रिक्वायरमेंट जो हमें वेरिएशन चाहिए थी वो वेरिएशन इसमें इंक्लूड किए। उसके बाद डेटा ट्रांसमिशन एलिमेंट, देखिए ये एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है, यहाँ पे इतना लंबा दिखा नहीं रखा है, लेकिन अब जब डेटा ट्रांसमिशन एलिमेंट के पास पहुँच गया ना, तो अभी क्या करेगा कि जो इंस्ट्रूमेंट का जो नीचे का पार्ट है वहाँ से डेटा को ऊपर तक पहुँचाएगा डिस्प्ले तक, क्योंकि ये एक बहुत आपके लिए तो बहुत छोटा ही है, लेकिन इस इंस्ट्रूमेंट के लिए इसके अंदर कई सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगे होंगे, माइक्रो आईसी लगी होगी, माइक्रो कंट्रोल लगा होगा। तो इस हिसाब से डेटा ट्रांसमिशन एलिमेंट क्या करता है कि जो आपके पास इनपुट आता है उस चीज़ को वो डेटा को ट्रांसफर करता है किसके पास, डेटा प्रेजेंट एलिमेंट, ये आपको डिस्प्ले करता है। और data store element both are use for displaying purpose. जैसे कि मान लीजिए कि आप लोगों ने टीडीएस मीटर देखा होगा, अगर आपके घर में आरओ लगा होगा ना तो कुछ मिस्त्री आते हैं, लाइक इंजीनियर जिन्हें कहते हैं, वो जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो उनके पास एक टीडीएस मीटर होता है। वो टीडीएस मीटर क्या होता है, पानी को चेक करता है, तो वो डेटा को होल्ड भी करता है। उस पर एक बटन स्विच होता है पुश करने वाला, जब उससे दबाते हैं तो डेटा को होल्ड करता है और डिस्प्ले करता है। आप थर्मोस्टेट की, थर्मोमीटर की भी बात कर सकते हो, जो आपने जो आपने डिजिटल थर्मोमीटर लिया था वो डेटा को शो भी करता है और होल्ड भी करता है। तो थर्मोस्टेट थर्मोमीटर लेके चलिए, आपको समझ आएगा। सबसे पहले क्या होता है, प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट होता है, वेरिएबल कन्वर्शन एलिमेंट होता है। वेरिएबल कन्वर्शन एलिमेंट क्या करता है, जो कि डेटा को एज पर रिक्वायरमेंट कन्वर्ट करता है हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। डेटा ट्रांसमिशन एलिमेंट डेटा को ट्रांसफर करता है किस किस के पास, डेटा स्टोरेज करने के लिए। स्टोरेज का मतलब होता है इकट्ठा करना, डेटा को होल्ड कर देना, डेटा को होल्ड कर देना कुछ समय तक, ठीक है। सबकी अलग अलग बात होती है, कुछ डेटा को परमानेंटली स्टोर करते हैं, कुछ टेम्पररी स्टोर करते हैं, डिपेंड ऑन कंडीशंस और आपके इंस्ट्रूमेंट के ऊपर भी डिपेंड करता है। डेटा प्रेजेंटेंस एलिमेंट, ये आपको डेटा को प्रेजेंट कराता है, यानी शो करता है कि आपका जो रिजल्ट है वो किस फॉर्म में आया और कितना आया, ठीक है। आप अगर टेम्परेचर नाप रहे हो तो केल्विन में, सेल्सियस में, सेल्सियस में, जो भी हो, इस फॉर्म में आपको देगा आउटपुट। तो यहाँ पे नीचे वही दे रखा है, मेजरेंड क्या होता है, जिस चीज़ को हमें मेजर करना होता है। प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट जो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में होता है, जिस चीज़ को मेजर कर रहा होता है। वेरिएबल, वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट ये क्या होता है, जो कि आपके पास जो सिग्नल आता है उसे अदर फॉर्म ऑफ सिग्नल या एज पर रिक्वायरमेंट कन्वर्ट करता है। मैंने ये बहुत are work in similar, similar work करते हैं लेकिन सिमिलर नहीं होते, मतलब सेम नहीं होते, सिमिलर वर्क करते हैं, ठीक है। डेटा ट्रांसमिशन एलिमेंट क्या करता है, डेटा को ट्रांसफर करता है। डेटा प्रेजेंट एलिमेंट क्या करता है, डेटा को शो करता है कि आपका जो डेटा है वो ऐसा है। अब यहाँ पे कर, बात करते हैं सिग्नल एंड कंडीशंस की, ठीक है। तो सबसे पहले डिटेक्टर ट्रांजिस्टर, डिटेक्टर का मतलब क्या होता है, डिटेक्ट कर रहा है। डिटेक्टर का मतलब जैसे आपने सी I D देखा होगा तो वहाँ डिटेक्टर होता है जो चीज़ों को डिटेक्ट करता है कि नहीं भाई ये चीज़ यहाँ पे हो रही है, यहाँ यहाँ हो रही है। तो वैसा यहाँ पे भी है डिटेक्टर ट्रांजिस्टर स्टेज। अगर मैं ट्रांसड्यूसर की बात करूं तो ये एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है, या मैं ऐसा कहूं कि एक डिवाइस है, ट्रांजिस्टर एक डिवाइस है, दो one form of signal convert to another form of signal, यानी ट्रांजिस्टर क्या करता है कि एक फॉर्म ऑफ सिग्नल को दूसरे फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट कर सकता है। May be electrical and mechanical, कुछ भी हो सकता है। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि एक ही मतलब मैकेनिकल को Electrical में, Electrical को मैकेनिकल में, ये किसी भी फॉर्म को ऑफ सिग्नल को किसी भी फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट कर सकता है, depend on device and instrument. तो डिटेक्टर ट्रांजिस्टर भी एक तरीके का, जैसे कि अगर मैं सिग्नल की बात करूँ तो सबसे पहले जो प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट होता है ना, तो प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट के अंदर डिटेक्टर ट्रांजिस्टर स्टेज यूज होता है, क्योंकि वो क्या करता है, डिटेक्ट करता है कि हमारे पास कितनी क्वांटिटी आ रही है और क्या चीज़ आ रही है, ठीक है। अगर आप थर्मोमीटर से कुछ किसी और चीज़ को मेजर करना चाहो तो नहीं कर सकते हो, यानी जिस चीज़ के लिए इंस्ट्रूमेंट को बनाया गया, डिजाइन किया गया, उसी चीज़ का उसमें उपयोग यूज किया जा सकता है। तो डिटेक्टर ट्रांजिस्टर स्टेज में क्या करते हैं कि जो ये आपका प्राइमरी सेंसिटिव एलिमेंट होता है उसके अंदर इसका यूज किया जाता है और ये चीज़ों को सेंस करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए यूज होता है नॉर्मली, यही इसकी डेफिनेशन भी है। उसके बाद आता है सिग्नल प्रेजेंट स्टेज। अब सिग्नल प्रेजेंट स्टेज का मतलब क्या है कि आपके पास जो सिग्नल आया आपको उस चीज़ को शो भी तो करना है ना, तो बेसिकली डिस्प्ले, जो आपका डिस्प्ले होता है ना उससे पहले इसका यूज किया जाता है। तो ये डेटा जो आपका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक लाइन था डेटा प्रेजेंटेंस एलिमेंट, तो उसी चीज़ को, उसी चीज़ के अंदर ये, ये ट्रांजिस्टर का यूज किया जाता है, जिसे कहते हैं सिग्नल प्रेजेंट स्टेज, ठीक है। उसके बाद condition stage, signal condition stage. Signal condition stage का मतलब देखा जाता है कि हमें डेटा को सेव करना है, नहीं करना है, ये मतलब उसमें वही चीज़ों पे ध्यान दिया जाता है कि हमें क्या इन डेटा की रिक्वायरमेंट है इन फ्यूचर। उसके बाद देखिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट, आप जो भी यहाँ पे पढ़ रहे हो इस बुक्स में, इस चैप्टर में, या आपके बीटेक में या अदर एग्जाम में भी आने वाले हैं, तो थोड़ा फोकस करना क्योंकि बेसिक है, तो अब इसे आप इसे लेके चलना। जिन जिन पर मैंने हाईलाइट कर रखा है बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंने आपको बताया था ट्रांजिस्टर, ट्रांसड्यूसर, तो ट्रांसड्यूसर क्या होता है कि ये एक तरीके का क्या होता है कि एक, एक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, या आप इसे कह लो एक डिवाइस होता है जो कि one form of signal convert to another form of signal. तो मैं ट्रांजिस्टर के कुछ एग्जांपल देना चाहता हूँ। स्ट्रेन गेज, अभी आपको ये नाम थोड़े नए दिख रहे होंगे क्योंकि जब मैंने भी diploma किया था तो मुझे नाम बिल्कुल नए नए दिख रहे थे, स्ट्रेन गेज का मुझे मतलब नहीं पता था, लेकिन बेसिकली आप धीरे धीरे सीख जाओगे कि स्ट्रेन गेज क्या होता है। बस आप इतना ही रखो कि ट्रांजिस्टर का example strain gauge, potentiometer and resistive, inductive and capacitive transistor, यानी ये सारे ट्रांजिस्टर के नाम हैं, ठीक है। और इन्हें कहते हैं पैसिव ट्रांजिस्टर। क्या कहते हैं? Passive transistor. देखिए यहाँ पे दो तरीके के ट्रांजिस्टर, मतलब ट्रांजिस्टर भी कई तरीके के होते हैं, लेकिन एक्टिव और पैसिव में कुछ एग्जांपल दे रखे हैं, तो मैंने हाईलाइट कर दिया कि आप इसे अच्छे से पढ़ सको। जो जितने भी ऊपर वाले हैं ना, सारे के सारे किस चीज़ के एग्जाम्पल है, ये पैसिव ट्रांजिस्टर के एग्जाम्पल है, ठीक है। और जितने भी नीचे वाले हैं सारे के सारे एक्टिव ट्रांजिस्टर के एग्जाम्पल है, जैसे कि जिसमें जैसे थर्मोकपल है, थर्मोकपल की भी आप अभी आगे इन फ्यूचर में भी शायद आपने पढ़ रखा होगा, nd year में दे रखा थर्मोकपल के बारे में। और ये जितने भी इंडक्टिव पिकअप है एंड टेको जनरेटर, ये सारे के सारे क्या करते हैं, ये आउटपुट जनरेट करते हैं। देन अब आप जब ये ट्रांजिस्टर पढ़ोगे तो मैं आपको इसे क्लियर करा दूंगा, बस आप अभी इतना याद रखिए कि जितने भी ऊपर वाले हैं सारे के सारे क्या है, पैसिव और नीचे वाले एक्टिव है, ठीक है। मैं आपको एक्टिव और पैसिव ट्रांजिस्टर एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। और इनमें से ज़्यादा कुछ नहीं, रेजिस्टिव ट्रांजिस्टर का जो एग्जांपल स्ट्रेन गेज है और व्हीटस्टोन ब्रिज, ये सारी चीज़ें ना आपको पता होनी चाहिए क्या क्या होती है। तो इनका मैं अलग अलग टॉपिक बनाऊंगा कि इनके बारे में। अगर बात करूं, अब यहाँ से आता है disable and characteristic of DC amplifier.
डीसी एम्पलीफायर में देखिए, अगर आपने कभी एम्पलीफायर पढ़ा है तो आपको कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो का पता होगा। इसमें क्या होता है कि जो अगर आपने जैसे कि आ, मैं आपको एग्जांपल दूँ तो हमारा ओपेम होता है, ठीक है। ओपेम में अगर आप इनपुट देते हो ना तो आपको आउटपुट मिलता है with the common mode rejection ratio. Differential of अपने ऑपरेशनल एम्पलीफायर देखो, डिफरेंशियल ऑपरेशनल एम्पलीफायर ओपेम जिसे कहते हैं, उसमें जो आउटपुट मिलता है हमें कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो के साथ मिलता है। यानी अगर जो भी आप इनपुट में कॉमन दोगे ना वो रिजेक्ट हो जाएगा, इसलिए उसे क्या कहते हैं, common mode rejection ratio. DC amplifier की बात हो रही है तो डीसी सिग्नल को ये एम्पलीफाई करेगा, एसी को ये एम्पलीफाई नहीं करेगा। तो इतना तो माइंड में डाल लीजिए। देखिए यहाँ पे diploma में जो भी आप पढ़ोगे वो नाम के बेस पे ही होगा। सिग्नल कंडीशन सिस्टम की भी बात करें तो सिग्नल को ही कंडीशन करेगा, आपको जो चीज़ मेजर करना हो ट्रांजिस्टर से कन्वर्ट करेगा, किस फॉर्म में कन्वर्ट करेगा, Electrical सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। और Electrical सिग्नल में आपको ब्रिज का मतलब पता होना चाहिए क्या होता है, डीसी सोर्स का मतलब क्या, यहाँ से हमने इनपुट दिया, ये इनपुट हमें दे रहा है। फॉर एग्जांपल जैसे किसी इंस्ट्रूमेंट के अंदर बैटरी लगा होता है ना तो ये बैटरी है फॉर एग्जांपल, और ब्रिज है कि ये वेरिएशन को मेजर करेगा कि कितना वेरिएशन आ रहा है इनपुट में, ठीक है। और फिर इन ये सीक्वेंस में चल रहा होता है। लो पास फिल्टर क्या होता है, लो पास फिल्टर क्या होता है, जो लो फ्रीक्वेंसी को पास करता है हाई फ्रीक्वेंसी को ब्लॉक कर देता है, लो पास फिल्टर कहते हैं। जब आप एसी पढ़ोगे ना तो उसमें हाई फ्रीक्वेंसी लो फ्रीक्वेंसी पढ़ोगे, ठीक है, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक में, तो उसमें लो पास फिल्टर आपको पढ़ाया जाएगा। लो पास फिल्टर क्या होता है, लो फ्रीक्वेंसी को पास कर देता है लेकिन हाई फ्रीक्वेंसी को ब्लॉक कर देता है। डीसी नेटवर्क का मतलब क्या है, जो डीसी ऑपरेट हो रहा है और डीसी को ऑपरेट कर रहा हो, ठीक है। पावर सप्लाई यहाँ भी दे रखा है एंड आउटपुट आपको आउटपुट ऐसे डीसी फॉर्म में देगा। तो आपको नाम से पता चल रहा है कि डीसी एम्पलीफायर तो डीसी को एम्पलीफाई करेगा। तो यहाँ पे इसमें इन्होंने ओपेम ले रखा है जिसमें कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो के साथ आपको आउटपुट मिल रहा है। और जो इसकी स्टेबिलिटी होती है थर्मल, थर्मल का मतलब होता है हीट के साथ भी ये काम कर सकता है। यानी जब आपका मतलब जहाँ पे कभी कभी क्या होता है कुछ इंस्ट्रूमेंट के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि उसे हाई टेम्परेचर में वर्क नहीं कर सकता है, लेकिन इसे हाई टेम्परेचर के साथ वर्क भी करवाया जा सकता है। The advantage of DC amplifier are follow, यहाँ पे इन्होंने ये लिख रखा है कि इनका एडवांटेज क्या है। तो डीसी एम्पलीफायर की बात होती है कि जो डीसी सिग्नल आ रहे है उसे एम्पलीफाई करके आपको आउटपुट में डीसी दे रहा है बस। एम्पलीफायर का मतलब ये होता है कि लो फ्रीक्वेंसी को, लो सिग्नल को हाई फ्रीक्वेंसी हाई सिग्नल में कन्वर्ट करना, मे भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब देखिए आते हैं डिस्प्ले डिवाइस पर। डिस्प्ले डिवाइस में क्या दे रखा है, दो तरीके के डिवाइस दे रखे हैं, एनालॉग इंस्ट्रूमेंट, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट। देखो जो भी यहाँ पे आप पढ़ रहे हो ये आपके रियल लाइफ में है। डिजिटल डिस्प्ले डिवाइस का मतलब क्या है, देखिए आप लोग, आप लोगों का, आप लोगों के घर में मीटर, एनर्जी मीटर लगा पड़ा होगा जिसे बिजली मीटर कहते हैं, जो आपके घर के मेन गेट के पास लगा पड़ा होगा या आपके खंभे के पास लगा होगा, जिसे क्या कहते हैं, एनर्जी मीटर कहते हैं। इन Engineering लैंग्वेज उसे एनर्जी मीटर कहते हैं, वैसे तो हम बिजली का मीटर कहते थे उसे, लेकिन उसे एनर्जी मीटर कहते हैं। अब उस एनर्जी मीटर ना पहले जो आते थे वो एनालॉग इंस्ट्रूमेंट आते थे, उनके अंदर रोटेटिव पार्ट होता था, मैकेनिकल पार्ट होता था, वो सुई की तरह मतलब उसके अंदर ना नंबर्स होते थे। लेकिन अब जितने भी आ रहे हैं सब डिजिटल इंस्ट्रूमेंट आ रहे हैं, डिस्प्ले वाले, जिसके अंदर आप टाइम भी देख सकते हो, वाटेज भी देख सकते हो, वो नंबर के फॉर्म में दिखाते हैं। मतलब था तो पहले वाले, लेकिन पहले ना मैकेनिकल लाइक उसमें डैम्पिंग यूज होती थी, कई चीज़ें यूज होती थी, वो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो आप इतना याद रखना कि जो पहले वाले जो पुराने मीटर्स होते थे ना बड़े बड़े लोहे के बॉक्स के अंदर, वो एनालॉग इंस्ट्रूमेंट होते हैं। और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट जैसे कि आपकी घड़ी है, वॉच है, ठीक है। देखिए एनालॉग इंस्ट्रूमेंट का मतलब होता है जिसके अंदर क्या हो, एक पॉइंटर, जो पॉइंटर मूव करे, जैसे ये पॉइंटर आपको दिख रहा है ये मूव कर रहा है, तो ये एनालॉग इंस्ट्रूमेंट के अंदर पॉइंटर होते हैं। अगर आपके घर में मोटर लगा पड़ा है, ये कोई वोल्ट मीटर है, ये करंट मीटर, तो उसके अंदर जो सस्ते होते हैं, उन जो सस्ते इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनमें एनालॉग इंस्ट्रूमेंट यूज होता है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट अप्रोक्सीमेट कॉस्टली पड़ता तो एज पर रिक्वायरमेंट यूज दोनों का ही होता है, ऐसी बात नहीं है। आज भी एनालॉग इंस्ट्रूमेंट की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, लेकिन डिस्प्ले इंस्ट्रूमेंट भी यूज होता है, ठीक है। तो एनालॉग इंस्ट्रूमेंट का एग्जांपल, आपके घर में अगर समरसेबल लगा पड़ा तो उसका एक बॉक्सा होता है, एक कंट्रोल बॉक्स होता है। कंट्रोल बॉक्स के अंदर आपको एम्पियर, एम मीटर और वोल्ट मीटर दोनों मिलेंगे, आप उन्हें देख के एनालॉग इंस्ट्रूमेंट और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट को कंपेयर कर सकते हो। एनालॉग इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है कि एक पॉइंटर होता है जो मूव करता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये हमारा इतना वोल्टेज और इतना करंट ले रहा है, ये दे रहा है, ठीक है। डिजिटल डिस्प्ले जो हमें डिस्प्ले, जो हमें वैल्यू को, वैल्यू को बताए कि हमारा जो आउटपुट है वो इतना मिल रहा है, दोनों दिखाते हैं, ऐसी बात नहीं। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आप क्लियरली जान सकते हो कि आपको आउटपुट में 220 मिल रहा है, और आपको इसमें ना थोड़ा प्रॉब्लम होगा क्योंकि इसके अंदर डिस्ट्रक्शन कंपेयर टू इसके थोड़ा ज़्यादा होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल ही ज़्यादा होता है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा होता है। अगर देखो, अगर मैं किसी आ, किसी बालक को जो कोई मतलब मान लो कोई बच्चा, अगर मैं उससे कहूँ कि घड़ी को देख के टाइम बता दे तो नहीं बता पाएगा, फॉर एग्जांपल जो नॉर्मल घड़ी होती है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि किसी डिजिटल डिस्प्ले वाली घड़ी को देख के टाइम बता दे तो कहेगा नौ बज के पंद्रह मिनट, फॉर एग्जाम्पल नौ बज के पंद्रह मिनट। तो इसमें रीडिंग करना, उस चीज़ को एज्यूम करना बहुत आसान होता है कंपेयर टू एनालॉग इंस्ट्रूमेंट के। यानी अगर आप बाई चांस किसी विलेज में विलेज में जाता हो, गाँव में जाता हो, और आप उनसे कहोगे कि आप ये चेक कर लो कि वोल्टेज आपका जो मोटर कितना करंट एम्पियर, कितना करंट, कितना एम्पियर करंट ले रहा है, तो वो बता नहीं पाएगा क्योंकि वहाँ पे एनालॉग इंस्ट्रूमेंट ही यूज होता है। एनालॉग इंस्ट्रूमेंट सस्ता आता है कंपेयर टू डिजिटल इंस्ट्रूमेंट की। और लाइफ की जो बात करें तो डिजिटल की लाइफ मतलब मेरे हिसाब से तो बहुत ज़्यादा है। आप इसमें कई सारे अभी आप जब इंस्ट्रूमेंट की वर्किंग पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा इससे कई सारे डिस्ट्रक्शंस होते हैं, इसके अंदर एरर्स ज़्यादा होती हैं, तो इस चीज़ को इस चीज़ के कारण अब डिजिटल डिस्प्ले डिवाइस का यूज किया जाता है। और बेसिकली ये भी तीन टाइप के होते हैं, LED, LCD and seven segment. आपने एलईडी का नाम भी पहले सुन रखा है, एलसीडी का नाम भी सुन रखा है, सेवन सेगमेंट का नहीं सुना तो अभी देख लेंगे। देखिए ये तीनों, ये जो तीनों दे रखे हैं ना, ये सारे के सारे आपको रेलवे स्टेशन पे देखने को जरूर मिलेंगे। जितना पुराना रेलवे स्टेशन होगा उतनी ज़्यादा आपको ये देखिए LED emitting light emitting diode, आप लोगों ने कलर वाले बोर्ड देखे होंगे जिनके अंदर लाइटें जलती हैं, ई मतलब वो ना किसी जैसे कि कुछ लोग बोर्ड बनवाते हैं शादी वादी के लिए, तो वहाँ पे ना लाइट इमिटिंग डायोड का यूज किया जाता है जो कि कलर लाइट देती है। इनमें ये खासियत होती है कि इनमें कई तरीके की लाइट होती हैं, तो इनका मतलब इंप्रेशन अच्छा जमता है कि इनके पास कई तरीके की लाइट है। लेकिन इनके अंदर मतलब डिस्ट्रक्शंस की अगर इनकी मैं कम बताऊँ कि इसके अंदर कमी क्या है, तो ये जो एनर्जी होती है, पावर होती है, ज़्यादा कंज्यूम करते हैं compare to this and this. मतलब अगर मैं कहूँ एलसीडी से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कौन कंज्यूम करता है, यानी पावर कौन कंज्यूम करता है, एलईडी, ठीक है। तो अब इनके फीचर्स की भी बात कर लेंगे। देखिए एलईडी एक पीएन जंक्शन, जैसे पीएन जंक्शन डायोड, डायोड के बारे में तो आपने सुना होगा, फर्स्ट डे में पढ़ रखा होगा आपने डायोड क्या होता है। तो एलईडी एक पीएन जंक्शन डायोड है, ये भी एक तरीके का क्या है, डायोड है, एक तरीका नहीं है, डायोड ही है। अगर आप लोगों ने पीएन जंक्शन का, आपको पीएन जंक्शन की वर्किंग आती है तो इसकी वर्किंग भी सेम है, ठीक है। इसमें कुछ नहीं होता। अगर आपने पी और एन, आपके पास दो टर्मिनल होते हैं, अगर आप टर्मिनल को गलत कनेक्शन करोगे तो आपकी लाइट नहीं इमिट होगी, और जब आप इसे सही कनेक्शन दोगे, फॉर एग्जांपल जो पी टाइप उसे पॉजिटिव से और जो एन टाइप उसे नेगेटिव से, जब आप इसे ऐसे कनेक्शन करोगे फॉरवर्ड वाइज में, तो जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनके फ्लो होंगे, और इलेक्ट्रॉन के फ्लो से आपको क्या मिलेगी, लाइट मिलेगी। इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन है। बेसिकली इन्होंने ये लिख रखा है कि किस लाइट के लिए किस कलर का यूज किया जाता है। और देखिए जो आपसे पूछा जाएगा ना, जैसे आपका फॉर एग्जांपल आपका जब वाइवा लिया जाएगा तो वाइवा में सिंबल्स ही पूछा जाता है। देखो diploma में क्या है, बेसिक होता है तो टीचर इतना डीपली से नहीं पूछता, और जहाँ तक मैंने जब दिया था तो अप्रोक्सीमेट सभी बच्चों से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते थे जो बच्चा ये तो करके नहीं आया होगा, ये उसकी तैयारी नहीं की होगी। और ये बेसिक है, आपको ये सिंबल याद होना चाहिए कि किसका एलईडी का सिंबल, और ये आपको आगे बहुत जगह मिलने वाली है अगर आप Engineering👨🔧 लाइन में घुसने वाले हो तो। तो सिंबल पे थोड़ा फोकस करना। एडवांटेज ऑफ एलईडी, एलईडी के एडवांटेज की बात करते हो, इनकी लाइट ज़्यादा होती है, और ये आ, अगर मैं कहूँ modern power for their operation, मतलब कहने का मतलब क्या है कि देखो अगर इन सबसे अच्छी बात क्या है कि लाइट ज़्यादा देती है, और दूसरा क्या है कि हम अलग अलग जगह यूज कर सकते हैं, और इनमें कई तरीके के लाइट भी अवेलेबल हैं, green, yellow, red, etcetera. LED economically, और सबसे अच्छी बात क्या है कि ये सस्ती भी है। अगर मैं कहूँ अगर आप मार्केट से एलईडी लेके आते हो तो आपको एक एलईडी की कीमत एक से डेढ़ रुपये पड़ेगी, इससे ज़्यादा क्यों एलईडी नहीं होती है। जो आप लड़ियाँ यूज करते हो ना दिवाली पे, उनमें भी अब तो एलईडी आ रही हैं, ठीक है, ठीक है, एलईडी आ रही है और ये सस्ती पड़ती हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख रखा है economically and have a degree of reliable, कुछ पॉइंट लिख रखी हैं, आप रीड कर लेना, बस आपको ये पता होना चाहिए कि एलईडी क्या होती है और इनके फीचर। देखो अगर आपको एग्जाम में लिखना है ना तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि LED can be operate power with range of temperature, आपको ये पता होना चाहिए कि आपको एग्जाम में क्या लिखना है। तो ये चीज़ें इसलिए मैंने आपको बुक में से डायरेक्ट स्कैन करके वीडियो बनाई कि आप इन चीज़ को पढ़ सको, इनकी रीडिंग कर सको। LED are small in size, इनके कुछ खास बात है कि साइज में स्मॉल होते हैं, और ये इनके जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है कैन बी हाई, मतलब इसे हाई टेम्परेचर तक इसका उपयोग कर सकते हैं, और इकोनॉमिकली होता है, सस्ता भी होता है, और जो इसकी स्विचिंग होती है वो भी बहुत आसान होती है, नॉर्मली आप एक स्विच से ऑपरेट कर सकते हो। डिसएडवांटेज की बात करें तो हाई पावर कंज्यूम करता है एंड लाइफ भी इसकी ठीक ही होती है, अच्छी होती है मेरे हिसाब से तो, ठीक है।
एलसीडी की बात करें तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, और ये इनके टाइप नहीं दे रखे हैं, इनकी यूजेज दे रखे हैं कि यहाँ यहाँ यूज होता है। अगर मैं आपको एलसीडी की बात करूँ तो आप लोगों ने कैलकुलेटर देखा होगा, कैलकुलेटर जो दुकान वाले यूज करते हैं तो वहाँ पे एलसीडी का यूज किया जाता है। कोई भी चीज़ आप प्रैक्टिकल जब माइंड में आप बनाओगे ना तो उस चीज़ को समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो एलसीडी एक तरीके क्लिस्टर लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले होता है जो कि यूज किया जाता है फॉर पर्पस लाइक, देखो इन लाइटों का भी यूज ना इंस्ट्रूमेंट के अंदर यूज किया जाता है, यानी ये कोई वैल्यू को डेटा हमें बताएँगे। जैसे आप रेलवे स्टेशन पे देखोगे तो रेलवे स्टेशन पे आपको तीनों तरीके की जो हम पढ़ रहे हैं L C D, L E D and seven segment, ये सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा। लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप रेलवे स्टेशन पर नहीं जा सकते तो आप अपने नियर की दुकान पर जाना, उनके पास एक कैलकुलेटर होता है जिससे वो कैलकुलेट करते हैं, वहाँ पर आपको लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और इसमें आपको बस इंट्रोडक्शन से ज़्यादा कुछ नहीं है। Dynamic static types and field effect type, इसमें क्या दे रखा है कि आपका जो डिस्प्ले है वो किस तरीके से, डिस्प्ले के ऊपर एक ग्लास होता है, डिस्प्ले के नीचे एक ग्लास होता है, ठीक है, और बीच में क्या होती है, क्रिस्टल होती है, ठीक है, लिक्विड क्रिस्टल होती है। और इन क्रिस्टल पे जब इस पर हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो अलग-अलग तरीके से इनका ये बस इंट्रोडक्शन है। जब आप इसको बेसिक में घुसोगे तो बहुत बड़ा चैप्टर है अपने अंदर ही, ठीक है। तो नॉर्मली आप लोगों ने कोई कैलकुलेटर कभी तोड़ा होगा, फॉर एग्जांपल जब diploma कर रहे हो तो इतना तो आना चाहिए यार कि आप किसी चीज़ को तोड़ो फिर उससे जोड़ो, ठीक है। तो कभी तोड़ना है कैलकुलेटर को, आपको उसके अंदर ऐसे डिस्प्ले, ये घड़ियों के अंदर भी लगी आती है, कुछ घड़ी होते हैं ना जो आ, मुझे रेट कुछ कंफर्म नहीं, लेकिन ये घड़ियों के अंदर भी लगी आती है अप्रोक्सीमेट। मैंने तो कई घड़ी तोड़ी उनके अंदर सबके अंदर ये चीज़ मैंने देखी है, ठीक है। फील्ड इफेक्ट टाइप भी सेम होता है, उसमें भी कोई फ़र्क नहीं होता, बिल्कुल सेम होता है। यहाँ पे लिख रखा था construction of field effect type, आपको इसमें कंस्ट्रक्शन पढ़ना है क्या क्या होता है। तो इसमें दो तरीके की ग्लास होती है और बीच में separate liquid crystal transport electrode, ये सारी चीज़ आपको बस मतलब इस डायग्राम को आ, देखो ये जो भी आप इसमें पढ़ रहे हो ये सारे के सारे एग्जाम में आएगा, तो प्लीज़ इन्हें रीडिंग सही से करना है एज वेल एज थोड़ा फोकस करना है। एडवांटेज की बात करें तो क्या होता है, लो कॉस्ट होता है, इसका कॉस्ट भी लो होता है लेकिन लेस और लेस पावर कंज्यूम करता है, किसके मुकाबले, सेवन सेगमेंट और एलईडी के मुकाबले। डिसएडवांटेज क्या है, जो एरिया होता है वो लार्ज होता है, ऑक्यूपाइज लार्ज एरिया और लाइफ बहुत कम होती है इसकी कंपेयर, मतलब इसने बोला कि कंपेयर टू एलईडी के लाइफ इसकी कम होती है विद डीसी, अगर डीसी पे आप इसे यूज कर रहे हो तो। अब आता है सेवन सेगमेंट, क्वेश्चन जो आपका बनेगा वो यहाँ से बनेगा, what is the seven segment. तो सेवन सेगमेंट एक एलईडी और एलसीडी का कॉम्बिनेशन है जिसके अंदर एलसीडी भी यूज कर सकते हैं, एलईडी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सात एलईडी या सात एलसीडी का यूज करते हैं, अलग अलग होते हैं। ये एक एलईडी हो गया, ये दो हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, ऐसे इन्होंने नाम दे दिया A B C D E F G. देखिए अगर आप ये ऐसी चीज़ तो आपने जाहिर सी बात है आपने ये वॉच के अंदर या रेलवे स्टेशन पे कहीं ना तो कहीं आपने देखी होगी। अगर मैं मान लीजिए फॉर अगर मैं बी और सी पे सप्लाई दूँगा ना तो वो वन बन जाएगा। अगर मैं ए बी जी और मतलब इस तरीके से मैं सप्लाई दूँगा तो क्या बन जाएगा, थ्री बन जाएगा। देखिए मान लीजिए ए बी जी सी और डी, इसके ऊपर सप्लाई दूँगा तो ये थ्री बन जाएगा, ऐसे करके ऐसे। तो हमारे सप्लाई देने के ऊपर डिपेंड करता है कि जो हमें आउटपुट में जो मिलेगी वो किस फॉर्म में मिलेगी, ठीक है। सेवन सेगमेंट के अंदर सेवन एलिमेंट यूज किए जाते हैं, seven display, seven L E D light use, L E D use की जाती है। जिस लाइट पे आप इनके कनेक्शन पे आपको मिलेंगे आगे, डोंट वरी, जब आप इस पे माइक्रो कंट्रोलर में वर्क करोगे ना तो आपको इनके कनेक्शन मिलेंगे कि ये कैसे काम करता है। तो अभी इंट्रोडक्शन है, बस आप इसे समझिए कि सेवन सेगमेंट में क्या होता है। सात एलईडी और एलसीडी का यूज किया जाता है जो कि सीक्वेंस में होता है। इन सीक्वेंस को आपको याद करके रखना है कि ये सीक्वेंस ऐसा होता है, A B C D E F G. आप ए बी सी डी इधर से भी शुरू कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, किधर से भी शुरू करो। वो तो उन्होंने नामकरण कर दिया कि यहाँ पे सेवन सेगमेंट है, सात एलिमेंट है, इसलिए सात सेवन सेगमेंट कह दिया, ठीक है। और ये इनकी इसकी लाइफ ज़्यादा होती है और जो करंट रेटिंग है वो बहुत कम होता है, लो पावर कंजप्शन होता है, ठीक है। अब समरी, अब जो भी हमने पढ़ा है वो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। Measurement is the process by which the convert physical parameter to meaningful number. मैं आपको कह रहा हूँ कि आपको करंट को मेजर करना है तो आप क्या कहोगे, करंट को मेजर करके दो एम्पियर, यानी करंट को आपने मेजर किया और दो एम्पियर क्या, यानी मीनिंगफुल नंबर, दो एम्पियर क्या है, एक रीडिंग है, एक रीडिंग को आपने शो कर दिया तो उसे क्या कहेंगे, मीनिंगफुल पैरामीटर में आपने चेंज किया, मीनिंगफुल नंबर में आपने उसे कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। Measurement play is the signification role in the achieving a goal. जैसे कि अब मेजरमेंट की जरूरत क्या पड़ी, अगर आपका मोटर एम्पियर करंट, करंट ज़्यादा लेगा, ठीक है, तो इसका मतलब क्या, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी। तो मेजरमेंट एक अपना एक रोल प्ले करता है किसी, किसी भी चीज़ को अच्छा बनाने के लिए। देखो आपके पास आपके पड़ोसी का लड़का अगर वो किसी अच्छे कॉलेज में, मान लो कोई भी अच्छी पढ़ाई कर रहा हो तो आप उसे देख के कुछ मोटिवेट लोगे कि लड़का पढ़ रहा तो मैं भी पढ़ूँ, यानी कंपेयर किया अपने आप को उसके साथ कि यार वो कर रहा है मैं नहीं कर रहा हूँ। तो कंपेरिजन बहुत ज़रूरी है। मेजरमेंट एक तरीका है जिसमें हम कंपेयर ही करते हैं एक दूसरे को स्टैंडर्ड यूनिट से, स्टैंडर्ड यूनिट यानी इंटरनेशनल यूनिट, ठीक है। They are two method measurement, जो मेजरमेंट के दो मेथड यहाँ दे रखे हैं, डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट मेथड का मतलब पता है कि जिस चीज़ को हम डायरेक्ट मेजर करें उसे डायरेक्ट मेथड कहते हैं, इनडायरेक्ट का मतलब है जो डेरिवेशन से है उसे इनडायरेक्ट मेथड कहते हैं। यहाँ वही लिख रखा है direct method are mostly use for measurement of the physical quantity. देखिए दोनों ही फिजिकल क्वांटिटी को यूज करने के लिए यूज किया जाता है, लेकिन इसने मोस्टली दे रखा है, इससे ज़्यादा इसमें कुछ फर्क नहीं है। Transistor element convert physical quantity which is to be measure in a analogue form. देखिए यहाँ ट्रांजिस्टर एलिमेंट जो देखा इसे ट्रांजिस्टर कहते हैं, ट्रांजिस्टर ये क्या करता है, one form of signal convert to another form of signal, एक फॉर्म के सिग्नल को अनदर फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है।
Measuring system provide confirmation about the physical value of some variable being measurement. अब जैसे कि हमने जो डायग्राम पढ़ा था कि उसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट टर्म होते हैं, उन्हीं की बात हो रही है। Measurement is the quantity in system which is to be measure. Measure measurement की बात हो रही है, तो जिस क्वांटिटी को हम मेजर करना होता है उसे मेजरेंट कहते हैं, ठीक है। Transistor convert measurement to corresponding electric signal. मैंने क्या कहा था, ट्रांजिस्टर क्या होता है, इसके ऊपर भी पूरा चैप्टर पूरी बुक है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर क्या करता है कि वन फॉर्म ऑफ सिग्नल को अनदर फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अगर मैं ट्रांजिस्टर का एग्जांपल दूँ तो स्ट्रेन गेज हो गया, थर्मोकपल हो गया, एलवीडीटी हो गया, कई चीज़ें आपको अभी पढ़ने को मिलेंगी। Electrical signal need to be convert into suitable form of per requirement. मैंने हमको वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट पढ़ाया था। वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट में मैंने क्या कहा था कि जो भी आपके पास सिग्नल आ रहा है उनके अंदर वेरिएशंस आ रही है, उन वेरिएशंस को Electrical सिग्नल यानी वो कन्वेंशन जो वेरिएबल कन्वेंशन एलिमेंट था उन्हें क्या करेगा, सूटेबल फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा, उसी की बात हो रही है। Of the system without disturbing the original convert of the signal. अब वो देखिए वो अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हमें जो इनपुट है उसे कन्वर्ट करना है या नहीं करना है, मतलब इनपुट के फॉर्म को कन्वर्ट करना है नहीं करना है, उसे छेड़ना है या नहीं छेड़ना है, उसके ऊपर अपने ऊपर डिपेंड करता है। V C and V M E come under signal condition कैटोलॉजी। देखिए वी सी और वी एम ई की बात हो रही है तो ये आपको मैं आगे बताऊंगा कि वी सी और वी एम ई की, की क्यों बात हो रही है, यहाँ पे कैसे बात हो रही है। तो ये हमारा ये लास्ट टॉपिक, एक ला ये फर्स्ट चैप्टर था, तो इससे थोड़ा आप रीडिंग कर लेना। अगर आपको इसके नोट चाहिए हो, इनकी पीडीएफ चाहिए हो तो मेरे टेलीग्राम का ग्रुप है, आप उससे भी ज्वाइन कर लेना। इसके कुछ क्वेश्चन है जिन्हें आप हो सके तो बना लेना, बहुत अच्छा है, आपके इन फ्यूचर भी आपके काम ही आएगा। आपको पता है कोई भी बुक अगर हम पढ़ते हैं तो उनको वो वेस्ट नहीं जाता है, तो हो सके तो आप इस पर थोड़ा फोकस कर लेना।